Hello friends, you are welcome to my channel. दोस्तों आज हम लोग सांख्यिकी Statistics के बारे में पढ़ेंगे। आज हम लोग सांख्यिकी में वर्ग अंतराल और बारंबारता दिया गया है, इससे हमें माध्यक निकालना है। तो माध्यक कैसे निकालेंगे, देखिए प्रश्न दिया गया है कि 118 से 126 तक वर्ग अंतराल की निम्न सीमा और उच्च सीमा है। फिर 127 से 135, 136 से 144, 145 से 153, 154 से 162, 163 से 171 और 172 से 180 तक इस तरह से दिया गया है। और देखिए बारंबारता दिया गया है, बारंबारता दिया गया है कितना, यहाँ देखिए 3 दिया है, यहाँ 5, यहाँ 9, यहाँ 12, यहाँ 5 और यहाँ 4 और यहाँ 2, इस तरह से बारंबारता दिया गया है। अब का प्रश्न में पूछा जा रहा है कि हमको इसका माध्यक ज्ञात करना है, तो हम माध्यक इसका कैसे ज्ञात करेंगे। तो माध्यक कैसे ज्ञात करेंगे, तो माध्यक हमें निकालना है, तो माध्यक कैसे निकालना है आज हम लोग इस वीडियो में माध्यक निकालना सीखेंगे, माध्यक कैसे निकाला जाता है। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग एक साड़ी बना लेंगे। साड़ी बना करके उसमें हम एक खाने में वर्ग अंतराल लिखेंगे। इस तरह से हम क्या करेंगे, इस तरह से एक साड़ी बनाएंगे। साड़ी बना करके एक में लिख देंगे वर्ग अंतराल और एक में बारंबारता और एक में लिखेंगे संचयी बारंबारता। तो वर्ग अंतराल में देखिए 118 से 126, 127 से 135, 136 से 144, 145 से 153, 154 से 162 और इस तरह से इसमें लिखेंगे 163 से 171 और 172 से 180।
से हम सभी वर्ग अंतराल लिख देंगे। इसके बाद फिर हम बारंबारता लिखेंगे। देखिए बारंबारता 3 5 9 12 5 4 2। बारंबारता लिखने के बाद अब हम इनका संचयी बारंबारता निकालेंगे। तो संचयी बारंबारता निकालने के लिए हमें करना क्या है, संचयी बारंबारता निकालने के लिए हम देखिए यहाँ पर लिखेंगे 3, ये 3 हो गया। इसके बाद फिर लिखेंगे 3 और 5 जोड़ करके देखिए 8 हो गया, यहाँ पर 8 लिख देंगे। फिर 8 और 9 को जोड़ करके देखिए 17 हो गया, 17 और 12 को जोड़ेंगे 29 हो जाएगा, देखिए यहाँ 29 लिख दिया गया। फिर 29 में 5 को जोड़ेंगे देखिए 34 हो गया, 34 में 4 को जोड़ेंगे 38 हो गया और 38 में 2 को जोड़ेंगे 40 हो गया। इस तरह से हमने इसकी संचयी बारंबारता निकाल ली। संचयी बारंबारता निकालने के बाद अब देखिए आपको करना क्या है। अब आप देखेंगे तो यह देख रहे हैं इनका कितना है, अगर हम इन सबको प्लस करेंगे तो 40 आएगा, ये 40, तो 40 हो गया इसका एन हो जाएगा, तो एन बराबर 40 हो गया। लिख देंगे कि एन बराबर आ गया 40, तो एन बटे 2 कितना हो जाएगा, देख रहे हैं एन बटे 2 हो जाएगा 40 बटे 2, तो एन बटे 2 का मान कितना आ गया, एन बटे 2 बराबर आ गया 20। 20 जब आप निकाल लेंगे तो अब आपको देखना है कि 20 किस गिनती में आपको इस टेबल में संचयी बारंबारता में किस में मिलेगा। अब आपको इसको देखना है। तो देखिए अब आपको इस टेबल में देखेंगे, इस टेबल में देखेंगे देखिए 3 है, 8 है, 17 है। 17 के बाद देखिए अब आ गया 17, 17 के बाद 20, 20 किस में मिलेगा, 29 वाले में। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब इसके 29, यही आपकी संचयी बारंबारता 29 हुई। 29 के सामने जो बारंबारता होगी वह आपका एफ हो जाएगा। तो इस तरह से एफ आपका कितना हो जाएगा, अब देखिए एफ हो गया 12। इस तरह से आपने एफ निकाल लिया। और अब इसी के सीध में चलेंगे हम वर्ग अंतराल में। तो वर्ग अंतराल में जो सबसे देख रहे हैं इसमें सीमा, उच्च सीमा और निम्न सीमा है। तो देख रहे हैं निम्न सीमा 145 है और उच्च सीमा 153 है। तो हम लेंगे एल, ये हो जाएगा एल। हमेशा हम इसकी निम्न सीमा लेंगे। तो इस तरह से आपको मालूम हो गया कि एल बराबर कितना हो गया। तो आप लिख देंगे कि एल बराबर आ गया 145 और एफ बराबर कितना आ गया, एफ बराबर आ गया 12।
और आपको अभी निकालना है, देखिए CF चाहिए, तो CF यहाँ पर आप लिखेंगे, इसके ऊपर ये हो जाएगा CF, इसको आप कैपिटल F भी लिख सकते हैं। तो CF कितना हो गया, CF हो गया 17। यहाँ लिख देंगे CF बराबर 17। अब हम निकाल लिया। अब इसके बाद आप F भी निकाल लिए, L भी निकाल लिए और आपने CF भी निकाल लिया। अब आपको फार्मूला देखिए, फार्मूला इस तरह से है। माध्यक का फार्मूला होता है कि माध्यक बराबर L plus N बटे 2 माइनस CF बटे F गुणे H। अभी आपको H निकालना है, तो H देखिए क्या होगा, H इन दोनों संख्याओं का अंतर होता है, तो दोनों संख्याओं का अंतर कितना होगा आप अंतर करके निकाल सकते हैं। देखिए किसी भी वर्ग अंतराल में देखेंगे तो इनका अंतर कितने का है, आप इसको निकाल लेंगे। तो अंतर इनका कितना आ रहा है, देखिए अगर हम देखें 153 है और 153 और 145, देखिए कितना जाएगा, 13 से 5 8 आ गया 8। तो देख रहे हैं 8 का अंतर सब में आ रहा है, तो एच बराबर कितना हो जाएगा, एच बराबर 8 हो जाएगा। तो आप यहाँ लिख सकते हैं कि एच बराबर 8 हो गया। और आपने एफ निकाला कितना है, एफ आपको मालूम हो गया कि एफ बराबर है 12 और CF कितना है आप निकाल चुके हैं, CF देख रहे हैं 17 है, यहाँ पर 17 और एच निकल गया 12 हो गया और एल हो गया, एल देख रहे हैं कितना है, एल है 145। तो यही सब इसमें अब सब्स्टिट्यूट करना है, इस मान इसमें रख देंगे तो माध्यक आपको मालूम हो जाएगा। अब लिखेंगे माध्यक, माध्यक बराबर, देखिए जहाँ पर एल लिखा गया है तो आप लिखेंगे 145 और फिर देखिए प्लस एन बटे 2, तो एन बटे 2 के स्थान पर आप लिखेंगे 20 हो जाएगा, एन बटे 2 20 है। और फिर देखिए CF कितना है, CF 17 है, तो यहाँ पर 17 लिखेंगे, 17 हो गया। और फिर बटे में देखिए एफ लिखा गया है, तो एफ कितना है, एफ 12 है, तो आप यहाँ पर लिख देंगे 12, 12 हो गया। और गुणे में लिख देंगे 9, ये 9 हो गया। अब इसको आपको सरल करना है। देखिए सरल करने में कितना आ जाएगा, ये हो गया 145 हो गया। और यहाँ पर देखिए ये हो गया 20 में 17 आ गया 3, 3 हो गया, 3/12 और गुणे में 9 हो गया। अब इसको आप सरल करेंगे कितना हो जाएगा, देखिए 3 1 के 3, 3 4 12, आ गया कितना, आ गया 145 प्लस 9/4, 9 में 4 का भाग दे देंगे। जब 9 में 4 का भाग देंगे तो आ जाएगा 2.25। इसके बाद आपको 2.25 आ गया, इसको जोड़ देंगे। देखिए 145 और 2.25 को जोड़ेंगे तो आ जाएगा 147.25 और यही आपका ये हो गया आंसर। इस तरह से आपका माध्यक कितना आ गया, माध्यक आ गया, माध्यक बराबर 147.25। आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। दोस्तों हमें कमेंट करना मत भूलना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Thank you very much.